संदन बच्चो आज हम कक्षा नौमी और कक्षा दस्वी जो व्याकरण भी थी है उसके अंतगत व्याकरण को पढ़ेंगे और समझेंगे जैसे कि बच्चो आप सब जानते हैं कि इसके पहले भी मैंने आपको संदी पढ़ाई है तो जो अलग-अलग संदी है ठीक है तो इस प्रकार आज हम चो पढ़ने वाले है वह है व्यंजन संदी कौन से संदी है व्यंजन संदी चली आएए पढ़ते हैं व्यंजन संदी को जैसे कि आप यह देख रहे हैं यह है व्यम्जन संधी यह हमने आपको करें पढ़ाया था इसको कहते हैं हल संधी कौन संधी कहते हैं हल संधी अब ध्यान से समझे कि व्यम्जन के पशार स्वर्ण या दो व्यम्जन वर्णों के परसपर ग्यवधान ग्रहित सामी प्रकी इस्ति में जो व्यम्जन या हल वर्ण का परिवर्टन हो जाता है वह व्यम्जन संधी कही जाती है व्यंजन के पश्यास वर्या दो व्यंजन वर्णों के परस्तर व्याउधान रहित्त सामीप की इस्तती में जो व्यंजन या हल वर्ण का परिकरता हो जाता है उसको व्यंजन संधी वह कही जाती है आप पहला देखे इसमें दिया जो सूत्र दिये है शाचुत्तु इस्तोर शाचुना शुचिह ठीक है ना? ये सूत्र दिये हैं आपकेसमे अब क्या है? देखे साव या तावर्ग तो तावर्ग ताथा दधन ठीक है? ये दिये हैं का शाव या चावर अब चाव वर्ग ज्या, चाव, जर, ज्या, के सार, आगे या पीछे, योग होने पर, तो जे सो सा है, ये समोते वाला सा है ना, और शा, शक्कर वाला शा, तथा तावर्ग का चावर्ग में परिवर्टन हो जाता है, ठीक है ना? उधारण समस्ते हैं, उधारण देखेगा आप, जैसे कि मैंने अब आदार कहा, कि आपको ये उधारण आते हैं, या तो शब्द दे दिये जाते हैं, तो आपको विग्रा करना पड़ता है, या विग्रा दे दिया जाता है, तो आपको ये पूरा, क्या करना पड़ता है, अब देखिए इसमें जो दिया है साधन चा ठीक है ना शट ये जो बना बरावर शट तो क्या है यहाँ पर क्या आ गया मनश चलती शट क्या बन गया मनश चलती ये लगा ना मनश लगा साधन चा बरावर शट तो क्या है यहाँ पर मनश चलती आप देखिए यहाँ पर है रा तो यहां क्या जाएगा रामश शेते क्या आएगा शब्द बना रामश शेते क्या है मनस धन चंचला आप देखें यहां पर क्या क्या है सा धन चा धन शच तो यहां पर यह लगा शब्द मनस चंचला यह बंद्या शब्द इसी प्रकार हरिश धन शेते तो यहां पर देखें शा क्या हुआ है शा तो यह बना शच तो यहां पर क्या जाएगा हरिश शेते अब हम पढ़ेंगे जो उधारन पढ़ेंगे वो ता का चावर्व में आप इसके उधारन पढ़ते हैं देखें कौन से हैं जैसे गली है सत धन चित तो ता धन चा तो क्या बना चच यह है ना तो यहां पर क्या टाधन, चुछ, सच्चथां, मिया, धर दिया है उत्तहप्राइद चारना, उत्तहप्राइद चारना, यह क्या में बना, उच्छारन्ध इस प्रकार से यह आपका उच्छारनध बना यह उद्धन चारन ताउचार चच च तो यहाँ हो नवा गया ड्क प्राव्ण ड्रीट्य। इसी प्रकार जगत्थन जल्य। यहां भी देखिया आँगं उसफाओं प्रकाव्ण. इस प्रकार से और आपको ये जो उधारने ये बहुत अच्छे से पाने तो भी परिक्षाओं में पूछे जाते हैं चले इसके बाद है शुट्ट वो शुट्ट ना शुट्टू ठीके आप यदी यदी सा या तावर्ग का तावर्ग का टा छर डर तफा ल में साथ आगे और पीछे योगो तो जो ये सब्सक्राम वाला शुट्ट I recom याने तावर्ग होना धारन समझें सावर्गा पहले आएगा शर्व रामस्द्धन शस्टैत इसमें देखें सावर्ग शर्ग मिना सर्ष टो राम्र राम शर्ष्टव यह आएगा शब्द बना हर्ष धन्टीकते साधंट शर्ष और ह्रिश्ट टीकते बनेगा अब यह पदेखे टावर का टावर देखे तथ दंटीका प्रिए तावर्ट नहीं तो यट्टीका आएगा तो इहां देखे तावदा धन डड तो बद यह बना शाख थिए ठीक है आक्रिश्टळनताव कुष्रावजैन ताव ठीक है ना शट तो आक्रिश्टा के शक्दियां पर आपको यह धारण दिये हुए है ओट कि घंवरत को जहला जशो अंते पादी के अंत में इसके ज़ल के स्थान पर जश हो जाता है ज़ल के स्थान पर जश ज़लों में वर्ग का देखे प्रत्थाम दुती, तृती और चतुरवन तथा शा, शा, सा, तथा हाँ उन 24 बर नाते हैं इस तरह ज़ल के स्थान पर जश जश्माने जवागडद ठीक है ना होता है वर्ग के प्रथम दुती तृती यत्वाचतुरवण के स्थान पर उसी वर्ग का तृती वर्ण जा रहा है जैसे शा शा साहा में शा के स्थान पर क्या जाएगा दा अन्य का उधारण प्राय मिलता नहीं है आप इसे उधारण समझ तह अन्य जैसे उधारण में दिया हुआ बात धन इशा है का धन स्वार्ण तृति वर्ण क्या है कै धेंर क्या मना जगदं इस सुप धन अंता देखें आदिया पा धनस्वर तृतीवन वा धनस्वर सुबंता आच धन अंता चा धनस्वर तृतीवन जा धनस्वर अजन्ता दिख धन अंबरा का धनस्वर तृतीवन क्या गा का था गा गा ना तुस्वर दिगंबरा बना इस प्रकार से आपको ये जो शब्द दिये हैं इनको बहुत अच्छी तरीके से प्रिक्षक ये तयार करना है फिर है चत्व खरीचर यदी वर्गों कावर्ग, चावर्ग, टावर्ग, तावर्ग और पावर्ग के दुती तर्थी चत्व पर्ण के बाद वर्ग का प्रखम दुती वर्ण या शाख श्रास आए तो पहले आने वाला वर्ण अपने ही वर्ग का प्रखम वर्ण हो जाता है अब उधार्ग से समझेगे आप जैसे दिया है सद्धनका रहा तो यहां पर क्या ह 47 यहां पर देखिया रहा है है, हुषाफूसर्ग तो लपस्यते लऌपास यहां आया नहीं ज़िफ। यहां बन लिए लपकश्यष। इस प्रकार दिख पाला जैसे आमने आपूपटा संधाय लगदा इस सेथे भाधनसा है ना फिर सिर इसमें क्या है प्रस लपकश्यष। ठीक है आप दिख धन पाला गःतन पाक्ष। यहां पर क्या आग तो दिख पाला अब यहां देखिए अनुस्वार मुनुस्वार है यदि किसी पद के अंत में मां हो उसके बाद के ग्र्जा ना आए तो मां का अनुस्वार बुलाता है आप देखें उपर लिखा है यह बिंदी लगे हुई है उधाराण समझी है जैसे यह हरें बंदे तो य अनुस्वार जो है यह बिंदी जो है अनुस्वार है ना इसमें लिखा अनुस्वार बुलाता है यहारें बंदे बंदे बुलाएगा अहां धर्म गच्छा मी तो देखें यहां पर ले जाएगा अहां लिखा ना गच्छा मी अब है परस्वर्ण अनुस्वारत से यही परस्वर्ण अनुस्वर्ण की पाद कोई भी वर्व बिंजन आए तो अनुस्वर्ण की स्थान पर आदे आने मारे वर्ण वोड के वरल का पंच्र करता है यह लगता है न कभी नहीं भी लगता है अब समा स्लेלקन स्पे हूं पहसे दीया है न जो बिया 11 न क्या यूंद है नियुक्त इंद आ यहां पर क्या है अंग किता पिर संग धन कल्पह यहां देखें लगा देखा आए खोग्या एक है यहां पर खुं धन DAY तो पुल्फ तो संग कल्पह फिर फूंधन थिता थिक यहां पर देखे ख़ारी यहें दिखाना फों फुन पुण है लुट इनद कु लगेगा तो यहां बन जाया कुंधिता है ना तो अंधिता यह शब्द बना तो इस प्रकार से ही जो हमने आप भी आपको समझाया है ना तो अंध अंध फिर अंज इस प्रकार जो शब्द बने यहां परण्कता संकलपा कुंधिता और अंचिता यह शब्द पूरे कम्पेट्व लोगे अप चलिए फिर है लत्नु तो यह दी ता बर्ब के बाद ला आये तो ता बर्ब के बादों का क्या हो जाता है ला फो जाता है किंतु ना के बाद ला के आने पर अनु नासिक ला अनुनासिख के चिंड पूरु वर्ण पर पड़रा धारत समझे जैसे यहां पर दिया उत्धन लंगजन तो यहां पर देगे पारु ता करता अर्य दन λέ बर नम्सक्राओ है तो रिलनरा क्या श्राइच मैं वे आता सिह दोटा धैंलां है लंग व्लंगना है श्राइज म financially लिखतां तो ता का क्या ला है ना लल लिखतां ये शब्दा आया उद धन लेखा ता धन ला लल लेखा अब यहां देखें महान धन लाभा तो ना का क्या लेखा लल तो महान लाभा महान लाभा विद्वान धन लिखती ना धन ला लल तो क्या यहां पर आजाएगा विद्व विद्वान लिखती तो इस प्रकार से विद्वान लिखती इस प्रकार शब्द बने जोगी परिक्षाओं में उच्छे जाते हैं कि आप देखें आप चत्व शच्छोटी यदि शा के पूर्पदान में किसी वर्वदा प्रताम दुती तृती अत्वा चतुरवण हो जैसे रणवा अत्वा हाँ हो तो जो शार है उसकी स्थान पर क्या हो जाएगा शार ठीक हो जाता है उदार्ण समझेए एतत्धन शोगना उदद यहां टाकिस्थान पर क्या शार शच्छ जैना यह लगा हो फर्वा एतत्ध छोगना हो जालेगा डशऊ नौर्टतव च्छटक तो had araw क्या से ज़ि क्या हई पर पश्चा आई तो च्छा के पूर्व चा का आगा आप देखें उधार्ण समझिए जसे दिया है तरुधन च्छाय अखिए उधन्छ बराबर उधन्च दन्छ यह क्या बन गया तरँ छाय ठीक अनुच्छेदव उधन्छ बराबर उधन्च अनुच्छेदव आप इसी प सब्सक्राइब इधन्रफ बरावट इधन्च धन्च यह क्या बन गया परिचेदा चलिए कि पूर्वर्टि स्वर्व दीरबुना रो री धारत यहाँ के बाद रहा हो तो पहले रहा का लोप हो जाता है तका उसका पूरबर्ती स्वर देर गुलाते रदा ने स्वरधन राज्यम् रर्धन रा अपिर म्धारे निर्धर रहरा प्लेजेंगा Autonya Stacy अब यहां पर एक चाएंगा स्वाराज्यम् लॉीनोगश। चिए n garbage चाहिए अब यहां depends जराबर इधनर तो यहां पर कहले नीगी रखता हो अब ना का नणा होना ठीक है यदि एक ही पद में रूर या शाथी पश्यत ना आए तो ना का क्या हो जाए नणा हो जाता है उधारन समझे करेश्ण विष्णू स्वर्ण वार्ण इत्यावी अर्थात आ आ आ ई ई उ उ रू आ या व गावर पावर आं तद हन्नूं इन वाणों के गवदान भी या रत्व विधी प्रवत्त हो जाती हो जाती है उधारन जैसे ना धन्ना है ना यांपर कह जाएगा ना रिशी धन्ना तो लिश्ण लाई इस तक आज बसा बैं मात इसके शंदी विचेदम रुपम्पुरियत दिया है इसमें कि आहएग और तो दिग अंबरा में अंबर दिया है अब इसमें अपशाथ दिया है और यह लिग aappa दिया है और आ और यह तो अब इसका जिसें वाण यह दिसके आयगा कराके चाहरेयना किषयना अश्य रामा और लंग जगत दिये जगत दिया सही सब्नकि जगति शयए कि आयें थे समुके यह तो तो क्या आएगा निर्फ ठीक है तल लीना तद धन लीना यह आपनों को याद होगा तिहां पर क्या होगा तद धन लीना शब्र इस प्रकास इसको पूरा कॉप्लीट करके कॉपी में आपको लिखना है चलिए आप इसमें देखे आपको सही लिखना है अब इसमें 2 दियाते है विग्र दिया सदो ली क्या वानीचंत है ऋर सज्ट अंड। यह देकिए उत्तार चत्छुर्वं खिया सत्यकिन तूक्ति की तो यहां डिना अन त्प्रकार से मौन्स प्रकार से संकॉइं गयर? इसमें आएगा सजना, दूसरा तवर्ड़न सुथ्वा, तटशुथ्वा कि तच्छुथ्वा, क्या सही सब्ड़े तो यह आएगा तच्छुथ्वा, ठीके, फिर गिद्वान धन लिखती, तो क्या आएगा गिद्वान लिखती, अभी मैंने आए शब्दे आपको पड़ाय लिकी साहिए सब्द के आएगा संकल्प उत्धे लेखैं CPR गटाने पुरा तैयार करके और लिखना है आप देखिए यहां पर दिया अधो रेक तेसु बाद तेसु स्टूर पदा ना आप यहां पेच्चन संधी अत्वा संधी रहा तो संधी करना है या संधी विच्छेद करके इसमें लिखना है तो जो बड़ा वज़ा जैसे दिया है जगत शिवान है ना यहां पर देखिए अब देखिए वाइगा जगत धन शिवान फिर इसमें दूसरा क्या दिया है वो तो धन लेकता यह इक रवी और शाथ पूरा क्या बनेगा और लेक्षितां थी तो इसकी बिग्रह करना है तो निरधन रोगा आएगा थिक फिरसके बाद एक और पंधन चमेश्वरे गायती तो प्रकार बच्चो मैंने आपको यहां पर वेंजन संदी और वेंजन संदी की जो भी उसमें प्रकार दिये जो भी उधारन वह सब आने आपको पढ़ाएं और बच्चो आप लुग काफी में लिखें जैसे कि मैंने बार बार कहा संदी में या तो विघ्रह पूछा जाता है या विघ्रह दिया जाता तो उसको आपको जो उड़ारन रहता है तो आप इस प्रकार से उसको प्रश्णु